बलगम वाली खांसी होने पर आजमाएं ये पांच घरेलू उपाएं निकल जाएगा छाती में जमा बलगम दोस्तों खांसी के साथ बलगम आना वैसे तो बहुत आम समस्या है लेकिन कई बार ये कुछ गंभीर समस्याओं का संकेत हो सकता है जैसे टीबी इसलिए अगर किसी व्यक्ति को काफी लंबे समय से खांसी के साथ बलगम आने की समस्या का सामना करना पड़ रहा है तो ऐसे में उन्हें डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए हालांकि सर्दी जुकाम के बाद लोगों को अकसर ही बलगम वाली खांसी से जूजना पड़ता है ऐसा आम तोर पर मौसम में परिवर्तन होने पर देखने को मिलता है क्योंकि मौसम बदलने पर संक्रमन की चपेट में आने का जोखिम बहुत बढ़ जाता है लेकिन इसके कारण लोगों को काफी असहजता होती है कई बार उन्हें इसके कारण लोगों के सामने शर्मिंदगी का सामना भी करना पड़ता है ये समस्या इतनी गंभीर होती है कि डॉक्टर से दवा लेने के बाद भी इससे आसानी से छुटकारा नहीं मिलता है ऐसे में लोगों खांस खांस कर और बार बार बल्गम बाहर निकाल कर बुरा हाल हो जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं अगर आप डॉक्टर से उपचार के साथ अगर कुछ देसी घरेलू नुस्खों को फॉलो करते हैं तो इससे जल्द आपको बल्गम वाली खांसी से छुटकारा पाने में मदद मिल सकती है ऐसे कई घरेलू नुस्खें हैं जो बल्गम वाली खांसी दूर करने में बहुत प्रभावी साबित हो सकते हैं इस वीडियो में हम आपको बलगम वाली खांसी के पांच घरेलू इलाज बता रहे हैं लेकिन दोस्तों ये उपाय जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे शहद के साथ काली मिर्च चबाएं शहद और काली मिर्च का कॉंबिनेशन न सिर्फ खांसी से आराम प्रदायन करता है बलकि ये च्छाती में जमा बलगम को बाहर निकालने में भी मदद करता है इसका लाब प्राप्त करने के लिए आपको बस दिन में दो-तीन बार एक चमच शहद के साथ चार-पांच काली मिर्च का सेवन करना है तुलसी की चाय पिए तुलसी में कई और शदिये गुण होते हैं ये खांसी और बलमक की समस्या के लिए एक राम बान उपाए है दिन में दो-तीन बार तुलसी अद्रक की चाय में शहद में मिलाकर सेवन करने से आपको बहुत राहत मिलेगी गरारे करें गरारे करने से गले की खराश कम होती है ये खांसी से राहत प्रदान करती है और बलगम को ढीला करने में मदद करती है इसे गले की सूजन को कम करने में भी मदद मिलती है आपको एक गिलास पानी में आधा चम्मच सेंधा नमक मिलाना है फिर इससे मिनट तक गरारे करने है पानी में कपूर डाल कर भाप लें गर्म पानी में कपूर डाल कर भाप लेने से बंद नाक खोलने, गले की खराश और सूजन कम करने और बलगम बाहर निकाने में मदद मिलती है दिन में दो तीन बार ऐसा करने से बलगम वाली खांसी में बहुत आराम मिलता है आप कपूर के बजाए गर्म पानी में पुदीना का तेल डाल कर भी भाप ले सकते हैं यह भी बलगम वाली खांसी के लिए एक राम बान उपाए है शहद और अद्रक का सेवन करें शहद और अद्रक दोनों ही anti-on accidents और anti-inflammatory गुणों से भरपूर होती है आप एक चम्मच शहद के साथ छोटा अद्रक का टुकड़ा चबा सकते हैं या फिर अद्रक को पानी में उबालर इसमें शहद मिला कर पी सकते हैं